Welcome to all. आज मैं आपको Yoga Coach, yoga Instructor और असिस्टेंट प्रोफेसर yoga की वैकेंसीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं Yoga Coach की। तो ये वैकेंसी आई है sports authority of India SAI Patiala में, पटियाला जो कि पंजाब में है। लास्ट डेट इसके अप्लाई करने की रहेगी 28 मई। आइए डिटेल्स देखते हैं, वैकेंसी डिटेल्स। तो इसमें देखिए जो सीरियल नंबर 3 पे yoga की है, तो यहाँ पे सीनियर कोच की वैकेंसी है 1। एलिजिबिलिटी देख लीजिए क्या रहेगी, थोड़ा जूम कर लेते हैं इसको। तो इसमें देखिए serial number 1, diploma in coaching from SAI N S N I S और from any other recognised Indian foreign university, आपका डिप्लोमा होना चाहिए। Experience in years senior coach के लिए 7 ईयर का। मेडल विनर हो जो in Olympic, para Olympic, world championship और ट्वाइस ओलंपिक पार्टिसिपेशन, उनके लिए 2 ईयर का experience. Olympic, para Olympic, international participation के लिए 4 ईयर का। द्रोणाचार्य अवार्डी के लिए 2 ईयर का एक्सपीरियंस। ये आपका पे स्केल रहेगा। Tenure 4 years and extendable in cycle of 4 years, तो ये एक्सटेंड हो जाता है। Maximum age 50 years. Next देखिए जनरल इंस्ट्रक्शंस क्या हैं। Contract period, initial contract period shall be 4 years which can be extended by SAI further based on performance. तो आपका इनिशियल 4 इयर्स का रहेगा, उसके बाद ये एक्सटेंड हो जाता है। Salary package will be provided on the basis of experience of selected candidates. Third point देखिए, candidate in regular government job other than SAI can apply proper procedure according with the departmental orders. तो देखिए जो ऑलरेडी जॉब में है वो जो सही प्रोसीजर होता है वहाँ के डिपार्टमेंट से एनओसी लेके अप्लाई करना होता है, उसी तरह से करें। All other applicant are for are to forward their particulars in enclosed proforma by 28 May. ये ईमेल आईडी है, इस पर आपको सेंड करना है एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करके। Short listed candidate meeting the essential qualification and experience will be called for interview. Short listed candidates को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। Candidates will be required to make a presentation on any selected topics. This will be made available to the candidate at least 4 days in advance. Candidate are to upload their eligibility certificates along with proforma. जो आप परफॉर्मा अपलोड करोगे इस ईमेल आईडी पे, वहाँ पे आपको अपने सर्टिफिकेट्स भी अपलोड करने हैं। और देखिए for any further query point number 9, ये कॉन्टैक्ट नंबर दिए हैं, आप यहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो और ईमेल भी दिया रखा है, तो आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। और जो एप्लीकेशन फॉर्म है तो इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, तो वेबसाइट पे जाके और आप इस एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके और इसको अच्छी तरह से एक बार और पढ़ें।
नेक्स्ट देखिए कौन सी वैकेंसी है वो देख लेते हैं हम, yoga इंस्ट्रक्टर और असिस्टेंट प्रोफेसर yoga की। नेक्स्ट वैकेंसी देखिए, नेक्स्ट वैकेंसी आई है जलगांव में, कवित्री बहन भाई चौधरी नॉर्थ महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी में। वॉक इन इंटरव्यू है। Walk in interview are arranged for the post of assistant professor yoga therapy and yoga instructor contract to be filled in on contract basis through university fund for a period of academic year on purely temporary basis. तो देखिए कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट है ये, contractual post assistant professor yoga therapy, इसकी सैलरी चौबीस हज़ार रहेगी और yoga इंस्ट्रक्टर की अठारह हज़ार रहेगी per month. Assistant professor yoga therapy की नंबर ऑफ पोस्ट वन है। डेट ऑफ इंटरव्यू अट्ठाईस पाँच दो हज़ार इक्कीस है। Yoga instructor number of post one है, इंटरव्यू डेट सेम है। और देखिए क्या डिटेल्स हैं, क्वालिफिकेशंस देख लेते हैं हम। असिस्टेंट प्रोफेसर yoga थेरेपी के लिए क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री होनी चाहिए, नेट होना चाहिए, पीएचडी होना चाहिए, बीएमएस। डिजायरेबल में देखिए PhD in yoga, knowledge of computer application, knowledge of Marathi, Hindi, English and Sanskrit. Experience देखिए, essential practical ability to perform yogic practice. Desirable में देखिए three year experience as yoga therapist, three year experience of teaching in yoga, anatomy, physiology in yoga institutes, five year experience of Ayurveda medical practitioner. तो इसके लिए आपका मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए टीचिंग का या फिर yoga थेरेपिस्ट का। नेक्स्ट देखिए yoga इंस्ट्रक्टर के लिए क्या क्वालिफिकेशंस हैं। डिग्री होनी चाहिए आपकी 55% से yoga में, या फिर आप ग्रेजुएट हों और आपके पास योग में डिप्लोमा हो। Level second of yoga professional competence exam of Q C I sponsored. तो देखिए जो YCB का एग्ज़ाम है वो आपका लेवल टू क्वालिफाइड होना चाहिए। डिजायरेबल मास्टर डिग्री 55% से, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन और आपके पास मराठी, हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत की नॉलेज हो। असेंशियल में देख लीजिए एक्सपीरियंस में डेमोन्स्ट्रेशन स्किल होनी चाहिए। डिजायरेबल में प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस इन yoga आपका मिनिमम वन ईयर का होना चाहिए। Practical ability to perform yogic practice, experience in giving yoga instructions at different levels. तो ये जो डिटेल एडवर्टाइजमेंट है ये आप खुद भी डाउनलोड करके एक बार अवश्य पढ़ें। तो इसके लिए मैं आपको जो वेबसाइट का लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, तो आप वेबसाइट पे जाके इसको डाउनलोड कर लीजिए और इसको अच्छी तरह से एक बार पढ़िए।
और देखिए जो साई की पोस्ट मैंने बताई थी पटियाला की, तो उसका जो मोड ऑफ सबमिशन है वो ईमेल के थ्रू ही है। और इसमें आपको ध्यान ये रखना है, completed application should be submitted as an attached Word document या फिर पीडीएफ फाइल। तो या तो आप पीडीएफ फाइल अटैच करेंगे इसमें या फिर वर्ड डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे। तो आप देखिए जो प्रिंट निकालोगे फिर उसको स्कैन करोगे तो वो क्या होगा, वो जेपीजी होगा। उसको आप पीडीएफ में कन्वर्ट करोगे ऑनलाइन। तो आप कोई भी ऑनलाइन सॉफ्टवेयर गूगल में डालोगे JPG to convert to PDF, तो आपको कई सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे। तो आप जेपीजी से पीडीएफ में कन्वर्ट करोगे और फिर उसको इस ईमेल आईडी पे सेंड करना है और अपने डॉक्यूमेंट्स भी सेंड करने हैं। और ये जो दोनों एडवर्टाइजमेंट है ये मैं आपको Wtsap group में भी प्रोवाइड करवाने जा रहा हूँ, तो उसके लिए आप Wtsap group भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और मैंने आपको पहले बताया था कि दोनों वेबसाइट का लिंक भी दिया हुआ है, तो आप डायरेक्ट वेबसाइट में जाके भी सर्च करके एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके उसको पढ़ सकते हो। So this was today's information. Thank you.